आजकल हर आदमी परेशान है किसी को नौकरी की दिधकत है तो किसी को कुछ ओर ऐसे में व्यक्ति की भरपूर कोशिश होती है कि किसी ना किसी तरीके से उसे गवंच नौकरी मिली जाए गवर्मेंट नौक्रियों की निकलने वाली वेकेंसी पर भी लाखों लोग अपलाए करते हैं लेकिन कई बार कुछ लोग ठगी का शिकार हो जाते हैं हाल ही में रेलवे में 5000 से जादा भरती की जानकारी देने वाला एक विग्यापन सोशल मीडिया पर वाइरल हुआ था ये विग्यापन एफ्स्ट्रान इंफर टैक नाम की कंपनी की आधार से जारी हुआ था और इसमें भारती रेल विभाग लिखा हुआ था साथ ही ये लिखा था कि रेल विभाग में 11 साल के लिए अनुबंध पर विभन पदों पन नियुक्ती की जा रही है आविदन केवल ओनलाइन माधियम से भरे जाएंगे इवं प्रत्य नियुक्ती साक्षातकार के आधार पर की जाएगे इसकी आखरी तारेक 10 सितंबर बताए गई थी फॉर्म भने की फीज 750 रुपय थी वहीं ये भी बताए गया था कि 18 से 40 साल तक के लोग आविदन कर सकते हैं थाली पदों के संख्या 5,280 बताए गई थी साथी साथ आविदन करने के लिए www.astron.in website का पता दिया गया था इसके लावों कोई भी कॉंटेक नंबर नहीं दिया गया था विवन पदों के बारे में कहा गया था जिन में वेल्डर, केबिन में, चप्रासी, केटमें, कनिश्च साहयक, बुकिंग, क्लर्क, नियंत्रक और केंटीन सुपरवाइजर के पदों के लिए वैकेंसी बताए ग गया और बताया गया कि 8 अगस्त को एक बड़े अकबार में रेल्वे विकेंसी के बारे में एक कम्पनी ने विज्चापन दिया, जब इसकी सूचना मिली तो आपको बतादें कि रेल्वे में किसी भी तरह की भरती भारती रेल्वे ही करता है, किसी भी प्राइवेट इसे को एक काम नहीं दिया जाता इसलिए अकबार में जो विज्यापन छपा है वो जूटा है रेलवे के मुताबिक इसके पीछे किसी फरजे विज्यापन ठक गिरहों का हाथ हो सकता है जो युवाओं से धुखा धड़ी करते हैं नोकरी दिलाने के नाम पर इसलिए सरकारी नौकरी के लिए विज्यापन पर युवाओं को सावधान रहना चाहिए और हमेशा अथारिटी सोर्स पर ही भरोसा करना चाहिए कि किसी भी चीज के लिए हमें कैसे अपलाए करना है अगर वो अथारिटी से आई हुई चीज है तो ही उस पर विश्वास करें आप देख र